दोस्तों, आप लोग भी बिजली के बिल से परेशान हैं और चाह रहे हैं भाई अपनी छत पर सोलर लगा ले, लेकिन जब सोलर की बात आती है तो आपके दिमाग में आता है सोलर में बहुत ज़्यादा पैसा खर्च होता है। आज एक स्पेशल वीडियो लेके आया हूं आप लोगों के लिए, इसमें जानकारी देने वाला हूं कि 10 से पंद्रह हजार रुपए के खर्चे में भी आप अपनी छत पे सोलर लगा सकते हैं और ज़िंदगी भर अपना जो घरेलू लोड है उसे फ्री में चला सकते हैं। जैसा आप देख रहे हैं, ये एक inverter बैटरी है और मोस्टली लोगों के घर में inverter बैटरी होता है। आज की डेट में 95% लोगों के घर में कम से कम एक inverter बैटरी तो जरूर लगा हुआ है, चाहे वो बिजली से काम करता है। तो अब बस मैं बताने वाला हूं कि कैसे उसे आप बिना बिजली के चार्ज कर सकते हैं, सोलर से सीधा लगा के कनेक्ट कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आपका 10 से पंद्रह हज़ार रुपये खर्च होगा और आपको दिन के टाइम में तो बिजली की जरूरत पड़ेगी नहीं, रात के टाइम में आपकी बैटरी है वो बैकअप देगी। तो बिल्कुल कनेक्शन भी करके दिखाऊंगा कैसे कैसे इंस्टॉलेशन होगी। उसके बाद में वीडियो में ये भी बताने वाले हैं कि आपके पास कुछ पाँच परसेंट लोग ऐसे हैं जिनके पास अभी inverter बैटरी भी नहीं है और वो भी चाह रहे हैं कि भाई दस से पंद्रह हज़ार रुपये में हमारा काम भी हो जाए, विजय जी हमारे लिए भी वीडियो बनाओ। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए भी होने वाली है कि आपके पास में अभी inverter बैटरी कुछ भी नहीं है, फिर भी आप चाह रहे हैं मेरा पंखा, मेरी लाइट, मेरा टीवी, मेरा मोबाइल चार्ज हो और फ्री ऑफ कॉस्ट हो, बिना बिजली के हो, जिंदगी भर कोई बिजली का बिल ना देना पड़े। तीस साल गारंटी का पैनल लग जाए जो एक बार लगाने के बाद में पचास से साठ साल के लिए या पूरी लाइफ टाइम के लिए टेंशन फ्री हो जाए। तो दोस्तों स्पेशल वीडियो होने वाली है, उन लोगों के बारे में बताऊंगा वीडियो के अंत में। तो शुरुआत में अभी शुरू करेंगे, पहले फेज में जो शुरू करेंगे वो करेंगे inverter बैटरी के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में बताएंगे कि कैसे आप बिना inverter बैटरी भी अभी है फिर भी आप पंद्रह से दस से पंद्रह हजार रुपए में कैसे अपने घर का लोड चला सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक रहना और वीडियो शेयर जरूर करनी है। आप शेयर कर देते हैं तो मेरा कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है, पूरी एनर्जी के साथ, पूरे जोश के साथ नई वीडियो लेके आता हूं आप लोगों के लिए, जिससे कि आपको बेहतरीन जानकारी एक दे सकूं बिल्कुल आसान शब्दों में। तो दोस्तों इस वीडियो को शेयर अभी के अभी कर दें, बहुत सारे लोगों को फायदा होने वाला है आपके एक शेयर से। चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें जिससे आने वाली प्रत्येक वीडियो आपको मिलती रहे। और अब आपका कनेक्शन करके दिखाते हैं। पहले देखिए inverter बैटरी से कैसे कनेक्ट करना है। नॉर्मल inverter बैटरी तो लोगों के पास है ही है भाई, inverter से दो तार होते हैं, ये कनेक्ट होते हैं। पर आज हम सोलर से भी कनेक्शन आपको दिखाने वाले हैं, आप अपने आप घर पे कैसे कर सकते हैं। तो ये दो पैनल है, आप देख रहे हैं। आपका जो पैनल है ये नेक्सस का 210 वाट का बायोफेशियल पैनल है जो दोनों तरफ से काम करता है। इसमें पीछे एक डिब्बी देख रहे हैं और इसकी वारंटी की बात करेंगे तीस साल की वारंटी है। इसमें तार कैसे कनेक्शन करने होते हैं देख रहे हैं, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। जैसे आप, आप देख रहे हैं इधर जो होता है जहां ये डायोड है और डायोड में जो सफेद पार्ट है ये पॉजिटिव की तरफ होता है हमेशा, और लिखा भी होता है नीचे पॉजिटिव लिखा हुआ है, इधर नेगेटिव। इसको आप इस पॉइंट को आप छील के इसमें लगा के प्लास से भींच देंगे, ये चल जाएगा।
और यहाँ नीचे आपका परमानेंट क्लिपिंग के लिए जो धूल डस्ट ना जाए उसको क्लिप कर क्लिप खींच देंगे। तो इस प्रकार से इसको यहाँ जोड़ देंगे, क्योंकि हमारा जो ये सिस्टम है ये 12 वोल्ट का है, एक बैटरी का सिस्टम है। तो 12 वोल्ट का पैनल है ये। इस पैनल को हमें आपस में दोनों को पैरेलल कर लेना है। पैरेलल मतलब दोनों के प्लस एक जगह मिला लेंगे, इसका प्लस और इसका प्लस, और दोनों के माइनस एक जगह मिला लेंगे। तो अभी आपको करके दिखाते हैं हम, जिससे आप आसानी से समझ जाएं। अभी हमने टेम्परेरी जो है, जो पैनल ख़राब ना हो, टेम्परेरी आपको दिखाने के लिए लगा दिया है, लेकिन आप लोग इसे परमानेंट लगाने के लिए सोल्डिंग कर सकते हैं और प्लास्टिक भींच के लगा सकते हैं। ऐसे ही हम इसका लेंगे अभी पॉजिटिव वाला तार, ये नेगेटिव लगा दिया है। अब एक पॉजिटिव लेंगे, लाल और काला जैसे आप आम भाषा में समझते हैं, तो ये वाला पॉजिटिव है जैसा मैंने बताया। और एक पहचान और बता दूं, बहुत सारे लोगों को दिक्कत आती है कि भाई पॉजिटिव कहाँ है, नेगेटिव कहाँ है। वैसे तो मोस्टली पैनल पे लिखा होता है, नीचे यहाँ दिख रहे हैं आप, लिख रहा है ये पॉजिटिव और नेगेटिव दिख रहा है, पॉजिटिव है ये नेगेटिव है। लेकिन एक पहचान बता दूं, हमेशा डायोड का जो ये पार्ट होता है, डायोड देख रहे हैं, और डायोड का इधर काला है और इधर देख रहे हैं सफ़ेद पार्ट, ये जो पार्ट होता है ये हमेशा पॉजिटिव की तरफ होता है, ये पार्ट पॉजिटिव की तरफ होता है। तो ये पहचान कर लें आप कि कुछ कंपनी का आप पैनल लेते हैं और पुराना हो सकता है पैनल हो आपके पास में, और आप नेगेटिव पॉजिटिव ना पहचान पा रहे हो भाई कौन सा नेगेटिव है कौन सा पॉजिटिव है। तो बहुत सारे लोग होंगे टेक्निकल भी वीडियो को देख रहे होंगे, तो ये आसान तरीका मैं बता रहा हूँ। इसका जो ये पार्ट होता है ये पॉजिटिव की तरफ होता है हमेशा डायोड का। तो अभी इसमें पॉजिटिव लगा देते हैं हम, इस तार को छील रहे हैं हमारे सहयोगी, क्योंकि आप लोगों को बारीकी से एक एक चीज़ की जानकारी हो। हमारा उद्देश्य सिर्फ ये है कि ये सोलर की जानकारी घर घर तक पहुंचाएं और आप लोग सब लोग सोलर के बारे में कंप्लीट जानकारी हो जाए। फ्री की एनर्जी है, सन की जो एनर्जी है हमें फ्री में मिली हुई है और हमारे छत पे रोज़ आके पड़ती है, और फिर हम बिजली का बिल क्यों दें। तो हमारा उद्देश्य सिर्फ इतना है कि आप लोगों को जानकारी देना। ये वीडियो बस सिर्फ इसलिए बना रहे हैं आप लोगों को जानकारी देने के लिए। परचेज करना ना करना वो आप लोगों के ऊपर होता है। कोई चीज़ आपको अच्छी लग रही है तो आप परचेज कर सकते हैं। तो सिर्फ जानकारी के लिए वीडियो बनी। आप देखें एक बार कनेक्शन हमारे हो गया है। ये दूसरी तरफ से आपका पॉजिटिव हमने लगा दिया है, पॉजिटिव तार को भी अभी हमने टेम्परेरी इसी प्रकार से जोड़ दिया है, क्योंकि वीडियो शूटिंग के लिए सिर्फ हम बना रहे हैं, बाकी परमानेंट बनाने के लिए आप इसे यहाँ से निकालेंगे नीचे से और इसमें क्लिप खींच देंगे जिससे धूल डस्ट पानी ना जाए, और इसे भींच के सोल्डरिंग करा लेंगे। तो ये हमारा इस पैनल से कनेक्शन हो गया। और पैनल से सीधा कनेक्शन लेने के लिए जैसे हम दो दो अगर हम पैनल लगा रहे हैं तो देख रहे हैं एक छोटा सा मैजिक बॉक्स और है, इसको और खोल दूं, मैंने अभी खोला नहीं है ये मैजिक बॉक्स। तो छोटे से मैजिक बॉक्स में आप देख रहे हैं ये एक चार्ज कंट्रोलर है, और इस चार्ज कंट्रोलर की कीमत मैंने कई वीडियो में बताई है, पंद्रह सौ रुपये है। और इसकी विशेषता क्या है, ये बारह वोल्ट चौबीस वोल्ट दोनों पर ऑटो हो जाता है, पचास एम्पियर का है। बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं जी एम पी पी टी है क्या, ये एम पी पी टी नहीं है, पी डब्ल्यू एम टेक्नोलॉजी है। पर इसका बेनिफिट क्या है कि बारह वोल्ट के पैनल पे भी काम करता है, चौबीस वोल्ट पे भी। पर एक विशेष ध्यान रखने वाली बात है, अगर बारह वोल्ट का पैनल है तो बारह मतलब आपका पास अगर एक बैटरी का इन्वर्टर है और एक बैटरी है तो फिर आपको बारह वोल्ट का ही पैनल लगाना पड़ेगा। और आपके पास में दो बैटरी का सिस्टम है तो फिर आप चौबीस वोल्ट का पैनल लगा सकते हैं। यानी कि पहले बैटरी से लगाना है, बैटरी को सेंस कर लेता है, उसी आधार पर आपको इसमें पैनल लगाना है। तो इसको इसलिए ले लेंगे चूँकि हम दो पैनल लगा रहे हैं। दो पैनल हमारा 420 वाट हो गया और ये क्या है कि हमारा दिन में रोज अगर यूज़ नहीं हो रहा है तो बैटरी ओवरचार्ज कर सकता है। तो हम इस कंट्रोलर का प्रयोग कर लेंगे। अगर हमें एक पैनल ही लगा रहे हैं और हम चाह रहे हैं भी अभी कंट्रोलर ना लगाए तो भी हम चला सकते हैं कि बैटरी इसका काम सिर्फ़ ओवरचार्ज को रोकना होता है, जिससे बैटरी हमारी ख़राब ना हो। बाकी चार्जिंग का जो काम होता है पैनल होता है और रिवर्स करंट की जो बात कर रहे होंगे कुछ लोग, उसको रोकने के लिए पैनल में डायोड लगे हुए होते हैं ऑटोमेटिक। जैसे आप देख रहे हैं, डायोड मैंने दिखाया, पीछे लगा हुआ होता है। तो इसके कनेक्शन अभी आपको करके दिखाते हैं, दोनों पैनल के, उस पैनल पे भी हम काम कर रहे हैं, तो उस पैनल के भी कनेक्शन चल रहे हैं। अब देखिए दोस्तों, कनेक्शन हो चुके हैं दोनों पैनल के, टेम्परेरी हमने कनेक्शन कर दिए हैं। परमानेंट के लिए मैंने बताया जैसे यहाँ से इसे खोल के आप करेंगे, लेकिन टेम्परेरी हमने कनेक्शन कर दिए हैं। दोनों पैनल में हमारे में तार लग गए हैं और ये पैनल बायोफेशियल है, मतलब दोनों तरफ़ से काम करता है, पीछे से भी आगे से भी। तीस साल की वारंटी वाला पैनल है, ये टेस्टिंग रिपोर्ट है इसकी। एक वाले के आप टेंशन फ्री हो सकते हैं, ये वारंटी कार्ड है, तो तीस साल की वारंटी है। अब इसको पैरेलली कैसे जोड़ेंगे वो भी आपको दिखाते हैं, और पैरेलली जोड़ के आप इसका कनेक्शन कर सकते हैं। भाई बहुत सारे लोगों का होता है, भाई साहब पूरी वीडियो में जानकारी दें जिससे हमें अपने आप हम अपने घर पे सिस्टम लगा सकें। कोई इलेक्ट्रीशियन नहीं मिलता है, सोलर की जानकारी भी लोगों को कम है। तो देखिए दोनों का प्लस आ गया और दोनों के प्लस को हमने कर लिया है एक जगह। आप एक बार देख लें कि वहाँ से प्लस आया, इस पैनल का प्लस आया, इस पैनल का प्लस आया, तो एक प्लस इसका, एक प्लस इसका, दोनों को जोड़ दिया एक जगह, तो ये हो गया पैरेलल। अब सीरीज बनाना होता है तो प्लस में माइनस जोड़ते हैं, और जहाँ पैरेलल बनाना होता है तो प्लस में प्लस और माइनस में माइनस। तो अभी चूंकि हम पैरेलल पैरेलल बनाएंगे, पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी के साथ में हम इन्वर्टर कंट्रोलर के साथ में काम कर रहे हैं। यहाँ हमने इन्वर्टर लिया नहीं है, कोई एमपीपीटी इन्वर्टर होता तो सीरीज भी चल जाता। अलग अलग वीओसी के साथ में आप देख सकते हैं। तो अभी इसका हम कनेक्शन भी आपको करके दिखाएंगे बिल्कुल सीधा और आसान तरीके से। और वीडियो के अंत में मैंने बोला था कि आपके पास में इन्वर्टर बैटरी नहीं है तो भी आप पंद्रह हज़ार रुपये में चला सकते हैं सारा लोड अपना, उसके बारे में बताऊंगा। तो वीडियो में अंत तक जरूर है दोस्तों। वीडियो को शेयर अभी के अभी कर दें, कुछ लोगों ने अभी शेयर नहीं किया है तो एक बार निवेदन है शेयर कर दे, पूरा शेयर मार दे वीडियो को। अब ये दो नेगेटिव तार है, एक इस पैनल का नेगेटिव है और एक इस पैनल का नेगेटिव है, तो ये भी हमने जोड़ दिए हैं। तो नेगेटिव को नेगेटिव में लगा देंगे, पॉजिटिव को पॉजिटिव में। और इन्वर्टर का जो देखिए पॉजिटिव होता है वो इन्वर्टर का पॉजिटिव होगा, इन्वर्टर का नेगेटिव है और ये पैनल का नेगेटिव है। इनको यहाँ हम सीधा कनेक्शन कर देंगे, पर चूंकि हमें कंट्रोलर से लगाना है, दो पैनल है, तो अभी कंट्रोलर से भी कनेक्शन करके दिखाते हैं। कंट्रोलर में भी अभी इस क्लिप लगाएंगे। कंट्रोलर में क्या होता है कि कंट्रोलर के अंदर आप देख रहे हैं सोलर और बैटरी। तो बैटरी के लिए पॉजिटिव और नेगेटिव होता है और पहले हमें बैटरी से कनेक्शन करना है इस कंट्रोलर का, तो इसमें डिस्प्ले आ जाएगा, बैटरी का बोल्ट आ जाएगा, उसके बाद में यहाँ सोलर लगा देंगे। तो ये हमारी बैटरी को कभी ओवरचार्ज नहीं होने देगा। मतलब एक तरीका का आप एयर बैग मान सकते हैं, जैसे गाड़ी के अंदर एयर बैग होता है, वो इसका काम होने वाला है दोस्तों। तो ये लगा सकते हैं, अभी हम लगा के दिखाएंगे इसको। दोस्तों हमने कनेक्टर लगा लिया है, एक कनेक्टर लगा लिया है बैटरी के पॉजिटिव में और नेगेटिव में। अब इसको बैटरी पे जोड़ देंगे हम और बैटरी को इन्वर्टर से और बैटरी को इसको साथ कनेक्ट कर देंगे। तो नॉर्मल inverter बैटरी तो आप कनेक्ट करते ही हैं, तो ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है। इन्वर्टर को कर लेते हैं थोड़ा पास, क्योंकि ये है थोड़ा दूर और हमारे सहयोगी साथ में हैं आकाश जी। तो अब इसको कर लेते हैं एक बार नट बोल्ट डाल के प्लास से। ये देखिए हमने ये तो कंट्रोलर के लिए जो कनेक्टर है उसका एक तार ले लिया है जो पॉजिटिव है और ये इन्वर्टर का पॉजिटिव है। तो बहुत आसानी से समझाने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ हम बस नट बोल्ट डाल देंगे तो आपको कुछ नहीं करना है। बहुत आसानी से आप अपने घर पे बिना मैकेनिक के भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं इस प्रकार से। इसको टाइट कर देंगे प्लास से, स्क्रू ड्राइवर आपके पास में प्लास होगा, चाबी होगी, उस प्रकार से अपना टूल से आप टाइट कर सकते हैं इसे। तो अब ये पॉजिटिव में लग गया, अब उधर नेगेटिव में और लगा देंगे हम। तो ये लिया हमने नेगेटिव के लिए और नेगेटिव में एक इन्वर्टर का नेगेटिव और एक ये कंट्रोलर के लिए जो नेगेटिव है, इनको लगा देंगे हम। तो अभी हमारा इन्वर्टर ने जैसे कि देखिए आवाज़ निकाली जैसे ही हमने लगाया और इन्वर्टर से तो चली गया हमारा। नॉर्मल इन्वर्टर तो चली जाता है, इन्वर्टर के बारे में हमें ज़्यादा बताना है नहीं। तो बाकी हमें जो समझाना है आपको सोलर कैसे लगाएं। इन्वर्टर बैटरी तो ऑलरेडी आप यूज ही कर रहे हैं, किसी भी कंपनी का आपके पास इन्वर्टर है जो सोलर इन्वर्टर नहीं है उस पर लगा सकते हैं। तो ये हमने जोड़ दिया है, आप देख रहे हैं ये जोड़ दिया है हमने। और ये हमारा अब सिस्टम चालू हो गया है। अब इसमें हमें क्या करना है दोस्तों, अब आप देख रहे हैं, अब थोड़ा समझने वाली बात है। तो ये नेगेटिव हो गया, ये पॉजिटिव हो गया और ये हमारा पहले हमें जोड़ना है कंट्रोलर से। मैंने पहले भी बताया, पहले बैटरी को हमें कंट्रोलर से जोड़ना है। तो कंट्रोलर अपना सेंस कर लेगा कि मेरे पीछे 12 वोल्ट बैटरी है या 24 वोल्ट की बैटरी है। तो ये लगा देंगे, सीधा कनेक्ट कर देंगे। कंट्रोलर में दोस्तों लाइट आ गई है, कंट्रोलर में लाइट आ गई है। बैटरी के वोल्ट कम बता रहा है, बैटरी हमारी डाउन है 9.6। बैटरी के जो वोल्ट है वो है वो 9.6 बता रहा है। तो अब इसमें हम लगा देंगे सोलर। अब इसने बैटरी को सेंस कर लिया अभी कंट्रोलर ने कि बैटरी में भी वोल्ट कम है और इन्वर्टर भी हमारा इस वजह से टी टी की आवाज़ आपको आ रही है क्योंकि बैटरी हमारी डाउन है। तो अब इस पर हम सोलर के तार लगा देंगे। हल्की धूप भी निकल रही है, आप देख रहे हैं फरवरी का टाइम है, तो आज 2 फरवरी है जब हम वीडियो बना रहे हैं, तो धूप निकल रही है। पैनल हमने रख रखे हैं आपको दिखाने के लिए और अब इसे हम कनेक्ट कर लेंगे दोस्तों।
तो अब हम इस पर कर देते हैं सोलर के कनेक्शन। जैसा मैंने बताया पहले बैटरी से कनेक्ट कर दिया है, तो ये है सोलर का प्लस। तो ये सोलर का प्लस हमारे जो सहयोगी है लगाएंगे आकाश जी अभी इसको खोल के, और ये माइनस है, ये प्लस है। तो ये ध्यान रखना है, आप तार उल्टे ना लगाएं, बस इस बात का हमेशा ध्यान रखें, सावधानी जो आपको रखनी है, तार उल्टे ना लगाएं और कभी भी पैनल के तार आपस में टच ना हो, ढंग से टेपिंग वगैरह करके ही इसे आप इंस्टॉल करें। क्योंकि आप में लापरवाही से क्या कर देते हैं कि आप टेम्परेरी यूं ही लगा देते हैं और फिर बाद में वो टच हो जाते हैं तार, तो उससे पैनल के डायोड जो हैं वो शॉर्ट हो जाते हैं और वो कंपनी उसको वारंटी में नहीं लेती है। आपके किसी भी कंपनी का पैनल लेते हैं और दोनों तारों को स्पार्क मार के अगर आप देखते हैं तो उससे पैनल ख़राब हो जाता है, पैनल का डायोड फूक जाता है, पैनल कम करंट देना शुरू कर देता है। आप लोगों को लगता है जी पैनल तो काम ही नहीं कर रहा। तो कुछ लोगों को मैंने देखा है क्या करते हैं कि दोनों तारों को पकड़ते हैं और ऐसे स्पार्क मार मार के देखते हैं जी करंट आ रहा है नहीं आ रहा है। वो गलत तरीका है दोस्तों, वो बिल्कुल ना यूज करें, हमेशा आप वोल्ट मीटर का यूज करें, उस प्रकार से एक प्रोफेशनल की तरह काम करें जिससे अच्छा टेक्नोलॉजी का आपको फ़ायदा हो सके। तो अभी हम इसे ले लेते हैं, देखिए हम दिखा रहे हैं पॉजिटिव ले लेते हैं पहले हम, और टचिंग ना हो आपस में हमेशा ध्यान रखें ये चीज़ें, और लूजिंग ना रहे। देखिए हमने डाल दिया अंदर, अब इसको हम कनेक्शन कर, कर अपना स्क्रू ड्राइवर से टाइट कर देते हैं। उसके बाद में एक नेगेटिव लगा देंगे तो हमारा चार्जिंग होना शुरू हो जाएगा और हमारा सिस्टम अब ये बन गया है solar system. जो साधारण सिस्टम था वो हमारा solar system. और ये हमेशा ध्यान रखें टचिंग ना आए आपस में, मैं फिर एक बार बता रहा हूँ, ये चीज़ महत्वपूर्ण है, ये बातें महत्वपूर्ण है, पॉजिटिव नेगेटिव आपस में टच ना हो और ये थोड़ा सा तसल्ली के साथ आप काम करें जिससे दिक्कत ना आए। अभी हमारा सिस्टम हो गया चालू दोस्तों, और हम पैनल से थोड़ा साइड में होंगे और एक बार आपको दिखाएंगे कि चार्जिंग इसने वर्किंग शुरू कर दिया है, पैनल हमारा काम करना शुरू कर दिया है। अभी बैटरी के बोल्ट भी देखिए आ गए हैं और पैनल ने चार्जिंग शुरू कर दी है। अब 11 वोल्ट आपको दिख रहे हैं, 11.9 वोल्ट, 12 वोल्ट, और ये बोल्ट बढ़ रहे हैं आपको दिख रहे हैं। पर चूंकि फ्लाई बोल्ट होते हैं, शुरू में क्या है कि एकदम करंट आता है, फ्लाई बोल्ट होते हैं, इतनी जल्दी बैटरी चार्ज नहीं हो जाती है। जब आपके 9.8 वोल्ट थे और अब हमारे 4 एम्पियर की चार्जिंग आ रही है, आपको दिखा रहा है, बार बार घूम के डिस्प्ले दिख रही है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने साधारण इन्वर्टर को, जो साधारण बिल्कुल आपका बेसिक इन्वर्टर है, वो किसी भी कंपनी का है, वो सोलर इन्वर्टर नहीं है, उसे बना सकते हैं सोलर इन्वर्टर। और खर्चे की बात करेंगे तो एक पैनल की जो कॉस्ट है वो विद जीएसटी साढ़े आठ हज़ार रुपये की मान सकते हैं फ़िलहाल। तो आपका लगभग साढ़े आठ आठ हज़ार के दो पैनल हो गए, तो आपका सत्रह हज़ार रुपये के पैनल हो गए, पंद्रह सौ रुपये का कंट्रोलर हो गया, कुछ तार और वायरिंग में आपका खर्चा हो गया, लगभग लगभग आपका बीस हज़ार से अंडर में आपका ये सिस्टम बन गया solar system. अभी इसकी ताकत कितनी है कि ये आपके दिन के टाइम में आपका पंखा है, जैसे एक पंखा चलाया, लाइट जलाई, और रात के लिए भी एक पंखे के लिए और लाइट के लिए करंट बना देगा। दिन में अगर यूजेज कम है तो पूरी रात आप दो पंखे भी चला सकते हैं, अपनी बैटरी को फुल चार्ज कर सकते हैं। दोस्तों और थोड़ा सा ज़्यादा लोड है तो इस पर आप एक पैनल या दो पैनल तक और बढ़ा सकते हैं, यानी 800 वाट तक का पैनल आप एक बैटरी पे लगा सकते हैं अगर दिन का लोड भी ज़्यादा है। अब आपका क्वेश्चन होगा, विजय जी आपने वीडियो के शुरू में बताया था कि जिन लोगों के पास में इन्वर्टर बैटरी नहीं है, वो लोग भी पंद्रह से बीस हज़ार रुपये में अपना लोड चला सकते हैं। तो उनके लिए कैसे करेंगे? तो उनके लिए क्या करना है दोस्तों, आप ले लेंगे एक बैटरी, ये साधारण बैटरी है मारुति वाली और बाज़ार के अंदर दो ढाई हज़ार, तीन हज़ार रुपये की मिल जाती है अलग अलग कंपनी की। अब आपको क्या करना है, आप एक पैनल ले लेंगे और एक पैनल पे अगर दिन दिन का लोड है, रोज़ निकालना आपको करना चाहते हैं तो बिना कंट्रोलर भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि आप एक चार्ज कंट्रोलर भी ले लें बीच में। तो एक चार्ज कंट्रोलर ले लेंगे दोनों के बीच में। अब इससे क्या फ़ायदा होगा आपको कि दिन के टाइम में डीसी पंखे अवेलेबल हो जाते हैं बाज़ार में, जैसे आपका ऑफिस है, आप एक पंखा चलाना चाहते हैं, चाहे तो छत का पंखा है और चाहे आपका टेबल फैन है, तो वो डीसी ले सकते हैं। डीसी लाइट भी मार्केट में मिल जाती है। डीसी से बहुत सारे लोड ऐसे हैं जो डीसी से चल जाते हैं, तो डीसी से अपना कूलर है, पंखा है, इस प्रकार की चीज़ें आप चला सकते हैं दिन के टाइम में। और रात के टाइम के लिए आपकी बैटरी चार्ज होकर मिल जाएगी, तो रात के टाइम में ये बैटरी आपका लोड चला देगी। तो वो ऐसी लोकेशंस हैं जहाँ ज़्यादा लोड है नहीं, नॉर्मल लोड है, तो आप इस प्रकार से काम कर सकते हैं अपना फ्री ऑफ कॉस्ट। एक पैनल के साथ लगा के सीधा बैटरी लगा लेंगे, बीच में कंट्रोलर लगा लेंगे और डीसी से अपना लोड चला सकते हैं। उसमें क्या खर्चा हुआ भाई, ये बैटरी मान लीजिए तीन हज़ार रुपये के आसपास की, पैनल आप मान लीजिए साढ़े आठ हज़ार रुपये का, वायर का कुछ खर्चा हुआ, एक कंट्रोलर आया, तो तकरीबन तकरीबन मान लीजिए बारह तेरह हज़ार रुपये में हमारा सिस्टम चालू हो गया। पर ये सिस्टम क्या है, डीसी से हम चलाएंगे, इसमें इसमें डायरेक्ट पैनल से डीसी लोड चलता रहेगा। यहाँ हम एसी नहीं बना रहे हैं क्योंकि हमने इन्वर्टर नहीं लगाया है, पर जिन लोगों के पास इन्वर्टर बैटरी है तो वो अपने को एसी लोड यानी एसी लोड यानी बिजली से जो सीधे पंखे चलने वाले हैं, लाइट जलने वाली है, वो चीज़ें आप इस सिस्टम से चला सकते हैं। दोस्तों ये जो वीडियो है मैंने जानकारी के लिए बनाई है, तो आपको ये जानकारी ज़रूर अच्छी लगी होगी, तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें, आप लोगों से निवेदन है। और चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें। वीडियो आप देख रहे हैं फेसबुक पेज पे, तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लें, जिससे मेरा मोटिवेशन बढ़ता रहे, मैं नए नए वीडियो आपके लिए लाता रहूं और मेरी वीडियो में आप अंत तक रहे। उसके लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद।